दिल्ली में यमुना नदी में प्रदूषण खतरनाक स्तर पर पहुंच गया है और केमिकल की वजह से यमुना में झाग की मोटी चादर पड़ी हुई है। नोएडा, दिल्ली का पूरा कचरा यमुना में गिरता है और यमुना का पानी कई तरह के केमिकल और सीवर के पानी से दूषित हो रहा है। ये केमिकल आपस में रिएक्शन करते हैं, झाग बनाते हैं। यमुना नदी में झाग के बीच पूजा करने वाले वीडियो वायरल हो रहे हैं। तो छठ छठ व्रतियों ने झाग की मोटी चादर के बीच सूर्य को अर्घ दिया था। ये तस्वीरें बेहद ही गंभीर सवाल खड़े कर देती हैं कि आखिर यमुना के अस्तित्व को बचाने के लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं यमुना का जो अस्तित्व है वो संकट में दिख रहा है। ये यमुना की आपको हम तस्वीरें दिखा रहे हैं। तो झाग की मोटी चादर यहाँ पर दिखाई दी और इसी झाग के बीच छठ व्रतधारियों की तरफ से सूर्य को अर्घ दिया गया। तो बताया जा रहा है कि जो फैक्ट्री से निकलने वाला केमिकल है वो रिएक्शन करता है और जो झाग का रूप ले लेता है। तो दिल्ली के कई जो नाले हैं वो यमुना में गिरते हैं और स्थिति आप खुद समझ सकते हैं कि किस तरह से गंभीर हो चली है। छठ की तस्वीरें, जिस दौरान छठ व्रतधारी जो महिलाएं हैं वो इस झाग के बीच खड़े होकर अपने सूर्य को अर्घ, अपने व्रत को संपूर्ण करती हुई नजर आई। लेकिन ये वाकई तस्वीरें बेहद चिंताजनक है और सोशल मीडिया पर भी ये तस्वीरें काफी वायरल हो रही हैं।